हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाते हैं बहुत ही हेल्दी सा नाश्ता। तो मैंने एक कप गेहूं का आटा लिया है, एक table spoon ले लिया है दही। दही थोड़ा ज़्यादा भी लिया जा सकता है। एक table spoon हम सूजी लेंगे और सवा कप पानी डाल के एकदम बढ़िया सा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरह का घोल बनेगा सवा कप पानी से। अब हम इसे ढक्कन लगा के दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। हमारा आटा फूल गया। उसके बाद वन फोर्थ चम्मच नमक और वन फोर्थ चम्मच हमें मीठा सोडा डालना है। थोड़ा सा हरा धनिया पत्ती डाल देना है, मिला देना अच्छी तरह से। और अब बनाएंगे हम बहुत ही टेस्टी से गेहूं के आटे से अप्पम। तो देखिएगा बहुत ही जालीदार अप्पम बनेंगे दोस्तों, इतने टेस्टी लगते हैं ये दही के साथ या फिर किसी भी नॉर्मल चटनी या फिर आप अचार के साथ भी खा सकते हैं, बहुत बढ़िया लगते हैं। इस तरह का जालीदार होने तक हमें धीमी आंच में पकाना है। उसके बाद ऊपर की सतह सूखने के बाद एक बार चेक कर लेना है, नीचे से दोनों तरफ से अच्छी तरह से पक गया है। और अब ये नाश्ता बनाकर हम सीधा ही प्लेट में रख लेंगे। एक कप गेहूं के आटे से दस अप्पम बन जाते हैं। बहुत ही बढ़िया सा टेस्टी सा नरम सा बिना तेल का ये नाश्ता आपको ज़रूर पसंद आएगा। आप ज़रूर बनाकर ट्राई करना, आपके घर में सभी को पसंद आएगा। तो ये जो नाश्ता है दही के साथ, मसाला दही के साथ और चटनी के साथ सर्व करें। तब तक के लिए बाय बाय।